आइए आज हम इस वीडियो में देख लेते हैं एक SCAM के बारे में जो कि यूके, यूएस और ऑस्ट्रेलिया में घूमने के बाद अब अपने दस्तक इंडिया में भी दे चुका है। जी हाँ, ये SCAM चल रहा है Sexotortion के नाम से, जिसमें कि इंडिया की साइबर सेल ने नोटिफिकेशन जारी कर जन जनता के लिए जागरूक अभियान भी चला रही है। तो मुद्दा यह है कि इसके बारे में आप लोगों को क्या पता है इसमें और हो क्या रहा है कि सेक्शन के अंदर इस पे आप कंप्लेन कर सकते हैं और अगर ऐसा कुछ आपके साथ या आपके किसी जानकार के साथ हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए। तो आइए हम देख लेते हैं इस वीडियो में कि ऐसे समय पे आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले आप हमें फॉलो और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम ऐसी जानकारी आपके साथ आगे भी शेयर कर सकें। तो अगर हम इस SCAM की बात करें Sexotortion की, वो होता ऐसा है कि किसी भी ऐसी चैनल से जो कि व्हाट्सएप हो गया, मैसेंजर हो गया या कोई डेटिंग ऐप हो गई या फिर किसी भी सोशल मीडिया चैनल से आपके पास कोई कांटेक्ट करने की कोशिश करता है जो कि एक बहुत ही वेल मेंटेन्ड मॉडल्स के साथ और profile पिक्चर्स और profile से साथ होती हैं, जो कि आपको जानने का क्लेम करता है और आपके साथ डिस्क्रीट रिलेशनशिप बनाने की बात करता है और आपको सिड्यूस करने की कोशिश करता है। और जब आप इसके कांटेक्ट में आ जाते हैं, आप इनसे बात करना शुरू कर देते हैं और यहीं आप ट्रैप में फंस जाते हैं। तो इसमें जो है खतरा की अगर हम बात करें कि ऐसा होने पे क्या-क्या खतरा है, तो सबसे पहला जो खतरा है वो BLACKMAIL और EXTORTION का है। उसके बाद हैरासमेंट, एब्यूजमेंट और एक्सप्लॉयटेशन का भी खतरा बना हुआ रहता है। इसमें अगर हम बात करें कि इसके जो मोड ऑफ ऑपरेशंस होते हैं वो क्या होते हैं, तो सबसे पहले जो है स्कैमर जो है वो आपके साथ कांटेक्ट बनाने की कोशिश करता है किसी भी ऐसे सोशल मीडिया या किसी भी ऐसे फॉर्मेट से जहां पे कि आप कांटेक्ट उससे कर सकें, आप उससे फोटो शेयर कर सकें, वीडियो शेयर कर सकें और कुछ ऐसा कुछ भी सर्विस ऐसी पे कर सकें जो कि एथिकल राइट नहीं होगी आपके लिए। उसके बाद जैसे ही आप फ्रॉडस्टर से बात करना शुरू कर देते हैं, वो आपको सिड्यूस करने की कोशिश करता है, आपके साथ इंटीमेट रिलेशनशिप बनाने की कोशिश करता है। जब आप उसके साथ ऐसी किसी भी बात में फंस जाते हैं, वो आपको video call के लिए या फिर किसी भी ऐसी सर्विस को खरीदने के लिए या उसके लिए पे करने की बात करता है। जब आप ऐसी किसी सर्विस के लिए पे कर देते हैं या फिर आप उसके साथ कुछ ऐसी कॉम्प्रोमाइजिंग फोटोज या वीडियो शेयर कर देते हैं या फिर आप किसी भी ऐसी न्यूड कंडीशन में या न्यूड पोजीशन पे उसके साथ video call करते हैं, तो वहां पे दूसरी साइड से होता यह है कि या तो स्क्रीन रिकॉर्ड कर लिया जाता है या फिर कुछ स्क्रीनशॉट लेकर रख लिए जाते हैं और वहां आप विक्टिमाइज हो जाते हैं इस Sexotortion के SCAM में। के बाद आपके साथ ब्लैकमेलिंग या फिर कुछ भी ऐसा काम करने की डिमांड की जा सकती है।
तो अगर ऐसा कोई भी घटना आपके साथ या आपके किसी जानकार के साथ होता है तो जो अब तक आपको नहीं करना चाहिए था अब आप वो कर चुके हैं, तो ऐसी कंडीशन में अब आपको ये करना है कि सबसे पहले तो जो भी आपने ऐसी कोई चैट करी है, जो भी आपने कुछ ऐसा किया है, अब आप उसे जल्दीबाजी में डिलीट करने के बदले अभी उसे संभाल के रख लीजिए, क्योंकि ये सेव करने के बाद आपको ये करना है कि आपको वहां के नियरेस्ट जो भी पुलिस स्टेशन होगा या फिर साइबर सेल होगा उसमें आपको अपनी कंप्लेन रेज करवानी है। अगर आप साइबर सेल में कंप्लेन रेज नहीं करवाते हैं तो आप नियरेस्ट पुलिस स्टेशन पे भी जाके कंप्लेन रेज करवा सकते हैं। या फिर अगर आपको ऐसा कुछ लगता है, ये है जनता जागरूक के लिए, अगर आपको कुछ ऐसा लगता है कि आपका कोई नियरेस्ट या कोई भी ऐसा आस पड़ोस में कोई ऐसा कुछ काम कर रहा है जो कि किसी की ऐसी फोटो शेयर कर रहा है या फिर कुछ ऐसे पब्लिक मीडिया पे कुछ ऐसा गलत काम कर रहा है जो कि किसी की मॉडेस्टी के साथ खिलवाड़ हो सकता है, तो आप एज पर द सेक्शन 108(1 सीआरपीसी की अपने नियरेस्ट मजिस्ट्रेट को इन रिटर्न कंप्लेन कर सकते हैं, जिसमें कि मजिस्ट्रेट जो है उसके ऊपर एक्शन ले सकता है। चलिए तो इसमें हम बात कर लेते हैं कि अगर आपके साथ या आपके किसी जानकार के साथ या किसी को भी आप ऐसे देखते हैं जो कि ऐसे ट्रैप में फंस चुका है, तो उसकी आप हेल्प कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो है आप उसकी कंप्लेन रेज करवाएंगे और कंप्लेन रेज करवाने के बाद जो है पुलिस जो है एक्शन उससे ले सकती है अंडर सेक्शन 354 डी, 506, 384, 292 ए या फिर आईपीसी के या फिर आईटी एक्ट के सेक्शन 67 के अंतर्गत। सेक्शन 354 डी आईपीसी का जो है वो है अगर किसी भी वुमन की मॉडेस्टी के साथ खिलवाड़ किया जाए उसके लिए 504 है। अगर कोई भी क्रिमिनल इंटिमिडेशन होता है उसकी पनिशमेंट के लिए 384 जो है वो है punishment for the extortion, blackmailing को लीगल लैंग्वेज में EXTORTION नाम से जाना जाता है। उसके बाद 392 ए जो है वो है अगर कोई भी किसी की ऐसे कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन की या सेक्सुअल इंटीमेट फोटोज को प्रिंट करवाता है फॉर द ब्लैकमेलिंग, तो सेक्शन 298 ए के अंतर्गत उसके ऊपर एक्शन लिया जा सकता है। सेक्शन 67 जो है आईटी एक्ट का वो है अगर कोई भी ऐसी सेक्सुअल इंटिमिडेशन की या फिर कुछ भी ऐसे कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन की किसी की फोटो ऑनलाइन शेयर करता है, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से शेयर करता है, उसके ऊपर ये एक्ट है जिसमें कि 5 साल तक की सजा का प्रावधान है। तो अगर आपके किसी भी जानकार के साथ ऐसा हो जाता है तो सतर्क रहिए, ब्लैकमेलर कुछ भी डिमांड कर सकता है, सिर्फ पैसों तक ये बात लिमिट नहीं रहती। कोई भी आपको ऐसे अप्रोच करता है तो कुछ भी ऐसी फोटोज या फिर कुछ भी ऐसे कंडीशंस में जाने से पहले उसे सामने से जान लीजिए, पहचान लीजिए। ऐसे किसी के साथ भी ऑनलाइन कुछ भी शेयर मत कीजिए। और बाकी ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिए ताकि हम ऐसी आपके साथ जानकारी आगे भी शेयर कर सकें। Thank you.